शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। शांतिनगर परिसर में लगातार आपराधिक मामले सामने आ रहे हैं। अपराधियों और विवादों की जानकारी जुटाने में शांतिनगर पुलिस लगातार फीसदी साबित हो रही है। रविवार की रात भी युवक के गुट ने रंजिश के चलते तीन युवकों पर हमला कर दिया था। चाकू से वार कर बुरी तरह जख्मी कर दिया। जख्मी प्रेमनगर लोधीपुरा निवासी शुभम बब्बू वर्मा, रोशन वर्मा और गोलू वर्मा बताए गए हैं। आरोपियों में अनुज पाठक, छोटू गौरकर, निखिल गौरकर, शैलेश पुरी, पवन शर्मा और विजू का समावेश है। अब तक कोई आरोपी पुलिस के हाथ नहीं लगा। बताया जाता है आरोपियों का गोलू वर्मा के साथ पुराना विवाद चल रहा है। गोलू ने उनके खिलाफ पुलिस थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाई थी। तब से रंजिश ज्यादा बढ़ गई। रविवार की रात 11 बजे के दौरान गोलू अपने घर के पास खड़ा था। इसी दौरान आरोपियों ने उसे घेर कर पीटना शुरू कर दिया। भोजन करके घर के बाहर निकले शुभम और रोशन ने भाई के साथ मारपीट होती देख बीच बचाव करने का प्रयास किया। आरोपियों ने उनसे भी मारपीट शुरू कर दी। बचने के लिए तीनों घर की तरफ भागे, लेकिन आरोपियों ने दोबारा घेर लिया। अनुज ने चाकू से तीनों पर वार कर बुरी तरह जख्मी कर दिया और सभी आरोपी भाग निकले। घटना की जानकारी तुरंत पुलिस को दी गई और तीनों को अस्पताल ले जाया गया। आगे की जांच शांतिनगर पुलिस कर रही है। कैमरा पर्सन वीरेंद्र खोबरागड़े के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट, INBCN NEWS nagpur.